तो गाइज यहाँ पे आ चुके हैं हम एंड्रॉयड स्टूडियो में एंड सबसे पहले कौन सी एक्टिविटी चाहिए मुझे, मेन एक्टिविटी चाहिए, राइट। क्योंकि मुझे क्या चाहिए कि मेन एक्टिविटी में शो हो। एंड गाइज होपफुली ये वाला फॉन्ट साइज आपके लिए बेटर होगा। मैंने एक्सेसिव बड़ा कर दिया है क्योंकि कुछ लोगों की अब भी कंप्लेन्स आ रही हैं कि सर दिख नहीं रहा है, तो इसलिए मैंने इसे और बड़ा कर दिया ताकि आप लोगों को प्रॉब्लम ना हो गाइस। ओके, तो सबसे पहला गाइस हमारा क्या काम होगा, क्योंकि ये हमारी मेन एक्टिविटी है एंड इसमें अभी तक हमने डेटाबेस से कनेक्ट नहीं करा है इसे, राइट। सबसे पहले क्या ले लेते हैं, एक डेटाबेस का मेंबर ले लेते हैं ताकि हम उसे यूज़ कर सकें। तो यहाँ पे सिंपल प्राइवेट ले लेते हैं और कौन सा ले लेते हैं अपना ऐप डेटाबेस। तो ये क्या आ गया मेरा ऐप डेटाबेस आ गया। एंड यहाँ पे डेटा में, आ, डेटा मेंबर वेरिएबल बना लेते हैं। एंड यहाँ पे क्या आ गया हमारा एम डी बी। ओके, अब ये तो क्या इसके क्रिएट हो गया, हमारा मेंबर वेरिएबल क्रिएट हो गया। अब हमें क्या करना है, इसे इनिशियलाइज भी करना है। तो इनिशियलाइज हम सिंपली कहाँ करते हैं, अपने ऑन क्रिएट में करते हैं। तो यहाँ पे सिंपल आप क्या करोगे, अब ऑन क्रिएट में जाके एंड किसके बाद हम इनिशियलाइज करेंगे गाइस, जो हमारा कौन सा है फ्लोटिंग एक्शन, क्योंकि ये वाले जितना हमारा इतना कॉन्सेप्ट है ऑन क्रिएट का, ये तो हमारा होना ही होना है, राइट। एंड सिंपल गाइज ऐसा कर लेते हैं, हम ऑन क्रिएट में यहाँ पे लिख लेते हैं। इस चीज़ का गाइज ध्यान रखना है, ये फ्लोटिंग वाला बटन का जो कर्स ये यहाँ पे खत्म हो रहा है, ओके, इसके नीचे लिखना है हमें, किसको इनिशियलाइज करना है, अपने डेटाबेस को। तो थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। तो सिंपल हमारा क्या आ गया, जो हमने मेंबर वेरिएबल क्रिएट करा है सिंपल उसमें दे देते हैं। यहाँ पे इंस्टेंस ले लेते हैं इसका। तो सिंपल क्या आ गया हमारा app database dot get instance and simple क्या guys get application context. And यहाँ पे क्या हो गया गाइस, हमारा पूरा हो चुका है ये। इसी के साथ ये तो हो गया गाइस हमारा ये पूरा, यहाँ पे हमने इनिशियलाइज कर दिया है। यहाँ पे क्या हो गया गाइस, हमने यहाँ पे मेंबर वेरिएबल क्रिएट कर लिया था ऐप डेटाबेस का एंड यहाँ पे हमने क्या कर लिया, उसे इनिशियलाइज कर लिया। ओके, अब गाइस इसमें हमें क्या करना है, एक लॉजिक इंप्लीमेंट करना है कि जैसे ही मेरा, अब गाइस हमारा अभी तक वर्क कैसा कर रहा है ऐप की प्रोसेस क्या हो रहा है कि मैं सिंपल क्या कर रहा हूँ कि जैसे ही हमने ऐड टास्क करा, राइट, मैंने ऐड टास्क में गया, उसमें टास्क डिस्क्रिप्शन दिया, प्रायोरिटी दी एंड ऐड टास्क करा। एंड ऐड टास्क करते ही गाइस मेरा दोबारा जंप होके किस पे आ गया, मेन एक्टिविटी पे। तो गाइस जब हम मेन एक्टिविटी ऐसी गए, फ्लोटिंग एक्शन बटन पे क्लिक करा, तो हमारी जो मेन एक्टिविटी है वो क्या हो गई, पॉज हो गई, राइट, पॉज हो गई। कौन सी फोकस में कौन सी हमारी ऐड टास्क एक्टिविटी। अब गाइस जब हम ऐड टास्क एक्टिविटी से दोबारा वापस आए तो मुझे चाहिए कि मेरा जो डेटा, जो क्वेरी है वो शो हो, राइट। जब हम दोबारा आए, जब अपनी एक्टिविटी मेन एक्टिविटी पे हम दोबारा आए, तो हमारी मेन एक्टिविटी पॉज स्टेट से दोबारा किस पे चली गई, एक्टिव स्टेट पे चली गई, मतलब रिज्यूम हो गई वो। तो यहाँ पे गाइस हमें क्या करना पड़ेगा, जो अपना रिज्यूम स्टेट होती है उस पर इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा कि जैसे ही हमारा रिज्यूम हो हमारी लिस्ट शो हो जाए। तो यहाँ पे क्या कर लेते हैं, ओवरराइट कर लेते हैं कौन से मेथड को, ऑन रिज्यूम मेथड को, ताकि हम उसका यूज़ कर सकें। तो यहाँ पे सिंपल गाइस ओवरराइट कर लेते हैं सबसे पहले। एंड ये वाली चीज़ है गाइस मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, ऑन रिज्यूम ऑन स्टार्ट हम लाइफ साइकिल्स में बहुत बार की बातें कर चुके हैं इस बारे में कि क्या होती हैं एंड ये वर्क कैसे करती है, राइट। तो सिंपल होपफुली आप लोगों को इसमें अब कोई इशू नहीं होगा। तो ये क्या आ गया, protected void on resume, okay. और यहाँ पे सुपर कर लेंगे, super dot on resume method आ गया, ओके। अब सिंपल क्या करवाना है गाइज, मुझे करवाना है कि जो मेरा टास्क है, जो लिस्ट है, राइट, जो मेरी लिस्ट है गाइज वो क्या है, शो करे, राइट। तो यहाँ पे आपको ऑलरेडी पता है, यहाँ पे हमारा क्या है, एक एम अडेप्टर ऑलरेडी है और हम इस पे कौन सा मेथड यूज करेंगे, सेट टास्क मेथड। और सिंपल हम यहाँ पे जो हमारा डेटाबेस है कट मेंबर वेरिएबल, उसको यूज करके क्या यूज करेंगे हम ना, टास्क डाओ यूज करेंगे। और उसमें कौन सा मेथड यूज करेंगे अपना, लोड ऑल टास्क मेथड। अब गाइस होपफुली आप लोगों को यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अगर आप यहाँ पे कंट्रोल बी करोगे तो यहाँ पे आपको अगर याद होगा गाइस, हमने ऑलरेडी यहाँ पे टास्क जो हमारा डाओ था, राइट, जो हमने डाओ जावा बनाई थी यहाँ पे ऑलरेडी, ये किसके लिए बनाई थी गाइस हमने, जो हमारा रीड डेटाबेस में रीड करेगा या राइट करेगा इंटरफेस, ये हमने पहले एक इंटरफेस क्रिएट करा था। तो ये क्या है, इंटरफेस है, राइट। डाओ हमारा क्या था, एक इंटरफेस था। तो इसमें आप जैसा देख सकते हो गाइस, हमारे पास ऑलरेडी क्वेरी का ऑलरेडी हमने लिख रखी है क्वेरी कि क्या उसे ऑपरेशन परफॉर्म करना है। सिंपल हम यहाँ पे क्या करवा रहे हैं, अपना load all task method run करवा रहे हैं। किस क्वेरी में, कि select asterisk from task order by priority, ठीक है। तो सिंपल टास्क कौन सा है, हमारी जो टेबल का नेम है। तो बेसिकली गाइज ये क्या है, हमारा सारी चीजें रन हो रही हैं। तो होपफुली आप लोगों को यहाँ पे तो कोई कंफ्यूजन नहीं हुआ होगा कि ये लाइन क्या कर रही है, ये लाइन क्या बेसिकली कर रही है, हमारा जितना डेटा है वो रन करवा रही है। सेट टास्क मेथड कि वो सेट कर रही है। अब अडेप्टर गाइस, अगर आप यहाँ पे ऊपर देखोगे तो यहाँ पे ऑलरेडी हमने मेंबर वेरिएबल क्रिएट कर रखा है, किसका, टास्क अडेप्टर से। एंड टास्क अडेप्टर क्या था हमारा यहाँ पे है, एंड टास्क अडेप्टर में ऑलरेडी हमने सारी चीज़ें क्या कर रखी थी, सेट कर रखी थी। ये चीज़ मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ गाइस कि टास्क अडेप्टर पे क्या सेट है, हमारा रिसाइकलर व्यू सेट है क्या, और जितनी भी इसमें डेट फॉर्मेट है या फिर व्यू होल्डर्स हैं सारे इसमें हमारे ऑन बाइंड व्यू होल्डर ये कैसे कैसे होल्ड कर रहा है, और रेडियो बटन भी यही हमारा सेट कर रहा था, राइट। तो गाइज होपफुली आप लोगों को इसमें भी कंफ्यूजन नहीं होगा, क्योंकि ये चीज़ भी गाइज रिसाइकलर व्यू कैसे सेट करते हैं एंड कैसे वर्क करता है हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं अब। एंड होपफुली अब आपको रिसाइकलर व्यू की थोड़ी सी इनर वर्किंग के बारे में कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। तो गाइज ये हो गया हमारा ये वाला पार्ट। एंड सिंपली अब क्या करवा के देख लेते हैं गाइज, इसे रन करवा के देख लेते हैं कि हमारा ऑन रिज्यूम पे, मतलब जैसी मेरी एड टास्क एक्टिविटी खत्म होगी और जैसे रिज्यूम होगी फिर हमारा शो होता है ये या नहीं, ओके। तो गाइज यहाँ पे हमारा क्या हो चुका है, रन हो चुका है। अब यहाँ पे एक टास्क ऐड करके देख लेते हैं।
और सिंपल एक पिकअप ले लेते हैं, इसकी प्रायोरिटी लो सेट कर देते हैं एंड ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस मेरा क्या हो चुका है, पिकअप टास्क आ चुका है। एक और टास्क कल ऐड कर लेते हैं एंड डिलीवरी ऐड कर लेते हैं एंड सिंपल इसकी मीडियम करके देख लेते हैं। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस हमारा क्या है, बिल्कुल सही से शो हो रहा है। जो क्वेरी हमारा मेथड था वो बिल्कुल सही वर्क कर रहा है, राइट। हमारा मेन एम क्या था कि हमारा ऐड टास्क में जो चीज़ें हमने ऐड करी हैं, राइट, वो किसमें शो हो जाए, हमारी क्वेरी मेथड की हेल्प से हमारी मेन एक्टिविटी में शो हो जाए। तो गाइस वो क्या हो रहा है, अब बहुत अच्छे से शो हो रहा है। डिलीवरी एंड पिकअप हमारा यहाँ पे शो हो रहा है, ओके। तो आप इसे स्वाइप भी कर सकते हो, सिंपल, कोई इशू नहीं है। एंड ये क्या हो गए, अब शो नहीं होंगे। लेकिन इस चीज़ का ध्यान रखना गाइस, ये डिलीट नहीं हुए। सिंपल अभी क्या है हमारा, क्योंकि स्वाइप फीचर चल रहा है। जैसे अगर आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे पोजीशन होल्ड कर रहा है ये, अभी इसने पोजीशन रिलीज नहीं करी, ओके, क्योंकि ये वाला कॉन्सेप्ट अभी हमने इंप्लीमेंट नहीं करा। सिंपल हमने स्वाइप फीचर इंप्लीमेंट कर रखा है, लेकिन उसके बाद क्या होगा, उसकी जो पोजीशन है वो अभी कैसे चेंज होगी वो अभी हमने इंप्लीमेंट नहीं करा, तो वो अभी इंप्लीमेंट करेंगे हम आगे। बट फिलहाल क्या था, हमारा मेन क्वेरी था वो हमने यहाँ पे क्या कर दिया है गाइस, सक्सेसफुली इंप्लीमेंट कर दिया है। अब किस पे चलते हैं गाइस, नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं एंड देख लेते हैं अब हमें अगला पार्ट क्या करना है। सो गाइस हमने यहाँ पे क्या देख लिया, हमारा जो लॉजिक था वो हमारा सही से इंप्लीमेंट कर दिया है, क्योंकि ये सब चीज़ें हमने क्या करी थी, इसलिए करी थी ताकि हम ये देख सकें कि जो हमने लॉजिक इंप्लीमेंट किया था, राइट, वो सही से वर्क कर रहा था क्या नहीं। मैंने ऐड टास्क एक्टिविटी में एक एक्टिविटी ऐड करी, उसे डिस्प्ले करवा दिया किसमें, हमारी मेन एक्टिविटी में। अब गाइस अगर आपको याद हो तो मैंने यहाँ पे ऐप डेटाबेस में यहाँ पे एक क्वेरी ऐड करी थी हमने, allow main thread queries, right. मैंने आपको बताया था कि गाइस बस हमें ये कितने टाइम के लिए चाहिए, जब तक हम ये देख लें कि जो हम इम्प्लीमेंटेशन कर रहे हैं वो करेक्टली वर्क कर रहा है। तो गाइस यहाँ पे हमने अपना इम्प्लीमेंटेशन देख लिया, किसका, टास्क ऐड टास्क एक्टिविटी का भी और जो हमारी मेन एक्टिविटी है उसका भी, राइट, उस पर शो भी हो रहा है एंड सब कुछ रन कर रहा है। तो हमारे जितने भी इम्प्लीमेंटेशन है वो अब करेक्टली वर्क कर रहे हैं। तो गाइज अब मैं इसे क्या कर दूंगा, रिमूव कर दूंगा, क्योंकि ये किस लिए था, सिर्फ हमारा, कभी भी इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना गाइस, कभी हमें अलाउ नहीं करना होता मेन थ्रेड पे रन करने के लिए। हमेशा हम किस पे रन करेंगे, एक बैकग्राउंड थ्रेड पे रन करेंगे। तो अब गाइस क्योंकि अब हमें बैकग्राउंड थ्रेड पे रन करना है, तो अब हम ये चीज़ जो लॉजिक हमने अभी तक इंप्लीमेंट करा था वो नहीं कर सकते, ओके। अब यहाँ पे क्या आ जाएगी, क्योंकि इस चीज़ का मैंने हमेशा आपको बताया कि गाइस बैकग्राउंड थ्रेड क्यों यूज़ करते हैं हम, ताकि हमारा यूआई लॉक ना हो। एंड लॉक बेसिकली क्या होता है कि हमारा एक लॉक उसमें चला जाता है, जो यूआई होता है, इतनी सारी चीज़ें मेन थ्रेड पे आ जाती हैं, तो रिस्पॉन्स टाइम लॉक हो जाता है एंड वहाँ पे क्या हो जाता है, हमारा ऐप क्रैश हो जाता है गाइस। तो इसके लिए अब हम एक दूसरी चीज़ यूज़ करेंगे जो क्या है हमारा गाइस, रनेबल। रनेबल एक हमारा कंपोनेंट है, एक यहाँ पे हम अलग थ्रेड बनाएंगे जो हमारा यूआई होगा गाइस, क्योंकि मुझे क्या करना है, जो मेरा डेटाबेस का लॉजिक है और यूआई को जो अपडेट करना है वो किसमें करना है, थ्रेड से करना है। इसके लिए हमने क्या करा है अब गाइस, नया जो हमारा मेथड यहाँ पे जो नया एक कॉन्सेप्ट हम इंप्लीमेंट कर रहे हैं वो इंप्लीमेंट कर रहे हैं कि अब हम करेंगे कि ओके, जो बैकग्राउंड थ्रेड है, बैकग्राउंड थ्रेड को ही एक एक अलग से थ्रेड बना लिया है एंड उसमें रन करेंगे ताकि हमें कोई इशू ही ना हो, मतलब हमारा कोई ज़्यादा सिर में दर्द ना हो, राइट, ज़्यादा कोई प्रोग्रामिंग ना करनी पड़े, ज़्यादा बहुत क्लीन रन हो। अब जब जैसा आप देख सकते हो गाइस, बहुत सिंपल कोड है। सिंपल हमने एक यहाँ पे न्यू थ्रेड बनाया और यहाँ पे रनेबल मेथड यूज करा है एंड सिंपल हमने उसमें क्या कर दिया, एक रन मेथड यूज कर लिया है एंड सिंपल यहाँ पे थ्रेड को स्टार्ट कर दिया। तो यहाँ पे क्या हो गया गाइस, जो मेरा डेटाबेस का लॉजिक होगा वो इंप्लीमेंट हो जाएगा। और अगर जैसे कोई चेंजेस होंगे, जैसे इंसर्ट मेथड हुआ या फिर हमने स्वाइप करके कुछ डिलीट कर दिया, राइट, तो यूआई में अपडेशन की भी जरूरत होगी, तो अपडेट सिंपल क्या हो जाएगा, हमारा रन यूज हो जाएगा। एंड इस चीज का हमेशा ध्यान रखना गाइस, क्योंकि हमें क्या चाहिए, अपना डेटा एसिंक्रोनस चाहिए। एसिंक्रोनस मीन्स कि हाथों हाथ जैसे जैसे हम चेंज कर रहे हैं वैसे वैसे ये पूरा होता रहे। कुछ लोग इसमें भी कंफ्यूज होंगे कि हम यहाँ पे एज अ थ्रेड क्यों यूज कर रहे हैं। जैसे और हमारी क्लासेस में थे हम गाइस क्या यूज करते थे, हम लोडर्स यूज करते थे, राइट, एसिंक टास्क लोडर्स था, तो वो हम एसिंक वो करने के लिए यूज करते थे अभी तक। बट गाइस अब क्या पढ़ रहे हैं हम, इसके आर्किटेक्ट कंपोनेंट्स पढ़ रहे हैं, जिस उसमें अगर हमें ऑलरेडी, क्योंकि अब डेटाबेस का यहाँ पे हम किसके बेसिस पे रन कर रहे हैं गाइज, ये इंस्टेंस के बेसिस पे रन हो रहा है। तो इस चीज का हमेशा ध्यान रखना गाइज, जब आप इंस्टेंस पे रन करोगे तो सबसे बेटर जो तरीका होता है वो किससे होता है कि आप सिंपल एक थ्रेड क्रिएट कर लो एंड उस पर रनेबल मेथड में सिंपल एंड सिंपल आप उसे रन करवा सकते हो इंस्टेंस को बैकग्राउंड में।